नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav bihar की राजनीति में अब भी अभी भी सक्रिय हैं। जहां एक तरफ lalu prasad yadav का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, किडनी ट्रांसप्लांट के बाद lalu prasad yadav bihar लौट चुके हैं और bihar लौटने के साथ ही वो आए दिन कई जगहों पर जाते हैं, उनकी तस्वीरें भी सामने आती हैं। वहीं लगातार वो bihar की राजनीति में भी काफी ज्यादा एक्टिव हैं। फिर वो इंडिया गठबंधन की बात हो या फिर इंडिया गठबंधन के संयोजक बनाने की। वहीं आपको बता दें चले कि lalu prasad yadav के पूर्व सांसद ने जब lalu prasad yadav को लेकर कुछ ऐसा कहा जिसके बाद मंच पे ही भारी बवाल हो गया। दुमका के इंडोर स्टेडियम में आयोजित पिछड़ा वर्ग संघर्ष मोर्चा के सम्मेलन में उस वक्त हंगामा हो गया जब पूर्व सांसद सूरज मंडल ने कहा कि lalu prasad yadav अलग झारखंड राज्य का विरोध कर रहे थे। बीपी मंडल की जयंती समारोह के मौके पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए वे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और lalu prasad yadav पर प्रहार कर रहे थे। हेमंत सोरेन ने कहा कि असंसदीय भाषा बोल रहे थे। इसके बाद उन्होंने राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav को हम लोग ही नेता बनाए थे और आज वही लोग विरोध में खड़े हो गए हैं। कहा कि lalu prasad yadav अलग झारखंड राज्य का विरोध कर रहे थे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने अलग झारखंड राज्य निर्माण पर अपने विचार रख रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि राजद सुप्रीमो lalu Yadav कह रहे थे कि झारखंड उनकी लाश पर बनेगा। तब हमने ये जवाब दिया था कि इंदिरा मरी आवास में, राजीव मरा मद्रास में, संजय मरा आकाश में और lalu मरेगा चास में, झारखंड होगा। उनके लाश में सूरज मंडल ने इतना कहा कि मंच पर मौजूदा यादव समाज के लोग भड़क गए। माहौल ऐसा बिगड़ा कि तोड़फोड़ शुरू हो गई। देखते ही देखते जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगने लगे। कार्यक्रम थम गया। मौके पर पुलिस भी पहुंची। सम्मेलन में न सिर्फ हंगामा हुआ बल्कि कुर्सियां और पोडियम तक तोड़ दिए गए। हंगामे के बीच यादव समुदाय के नेता ये कहते हुए मंच और कार्यक्रम से बाहर निकल गए कि पिछड़ों के नेता lalu Yadav के खिलाफ किसी भी मंच पर बेअदबी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। कार्यक्रम छोड़कर बाहर निकलने वाले में राजद के पूर्व विधायक संजय प्रसाद यादव, पिछड़ा वर्ग संघर्ष मोर्चा के प्रधान महासचिव डॉक्टर अमरेंद्र यादव, प्रमोद यादव समेत बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल थे। मंच से निकलते ही इन नेताओं ने कहा कि सूरज मंडल को इसके लिए माफी मांगनी पड़ेगी। पूर्व विधायक संजय प्रसाद यादव ने कहा कि पिछड़ों के मसीहा lalu Yadav है, उनकी वजह से ही पिछड़ों को जुबां मिली है, हक अधिकार मिला है। उनका कहना है कि पिछड़े समुदाय एकजुट हैं और वो समुदाय के लिए हर संभव मदद करने को तैयार रहते हैं। इधर बिगड़े बोल के बीच सूरज मंडल ने कहा, किसी की भावना को आहत करने की हमारी कोई मंशा नहीं थी। हमने पुराने राजनीतिक संदर्भ की चर्चा की थी जिसे कुछ लोग नाराज हो गए। पिछड़ों को लिए लड़ाई लड़ाई और संघर्ष जारी रहेगा। पिछड़ा वर्ग संघर्ष मोर्चा में बीपी मंडल की जयंती समारोह पर कार्यक्रम आयोजित किया गया था। विचार गोष्ठी का मुख्य उद्देश्य पिछड़ों के हक और अधिकार को हासिल करने के लिए एकजुट होकर लड़ाई लड़ने की रणनीति को आगे बनाया था। मोर्चा की ओर से इसके लिए व्यापक स्तर पर तैयारी की गई थी। कार्यक्रम में झारखंड के कई हिस्सों में पिछड़े समुदाय के लोग पहुँचे थे। कार्यक्रम के पूर्व मंत्री लालचंद महतो, मूलवासी संदान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद समेत कई नेताओं ने संबोधित किया था। तो जहाँ एक तरफ पूर्व सांसद ने जब lalu prasad yadav को लेकर कुछ ऐसा कहा जिसके बाद भीड़ बेकाबू हो गई। यादव समुदाय के जो लोग वहाँ पर थे वो उन पर गुस्सा करने लगे। जिंदाबाद के नारे मुर्दाबाद में तब्दील हो गए। साथ ही साथ उनका कहना है कि lalu prasad yadav गरीबों के मसीहा हैं। lalu prasad yadav ने पिछड़ों को आवाज दी है, उनके खिलाफ वो एक शब्द नहीं सुनेंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.